हलो फ्रेंस, वेलकम टू राइजिंग ग्यान चैनल फ्रेंस आज की इस वीडियो में हम आपको एक न्यू रिक्रूपमेंट की बाहें बताएं जा रहें अपकी न्यू वैकैंसी निकाली गई है व'RE exempel कि से पोस्ट के लिए आपके इंपोर्टेंट टोपिक है उन सभी पर आज की स्वीडियो में हम बात करेंगे डिटेल में आपके वेकेंसे निकाली गई है वो आपके N.I.A.C.L.A.O. रिकृट्मेंट दो जाते ही इस नौटिफिकेशन आपके रिलिश कर दी गई है 450 पोस्ट के लिए आपके वेकेंसे निकाली गई है और ओनलाइन फॉर्म के जरी आप इसमें अप्लाइक कर सकते हैं इसके रिकृट्मेंट के परें उन्थे डिटेल में जान लेते हैं पर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाई वीडिको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए आपको न्यू अपडेट मिलती रहें इसमें जो आपका रिकृट्मेंट ओगनाइजेशन है वो आपका दा न्यू इंडिया इंशोडेंस कंपनी लिमिटेड एन आई ए सी एल है पोरोस्ट नेम आपका एड्मिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर एयो इसकेल फर्स्ट है यहां पर जो नंबर है वो आपकी ceorp.hrm.a.o.23 है वेकेंसे आपकी 450 पोस्ट है सैलरी पे स्केल है वो आपकी यहां पर 80,000 पर मन्त है जॉब लोकेशन आपकी ओल इंडिया है लाजट डेट फॉर्म अप्लाई करने के आपकी 21 अगस 23 है मोड ओफ एप्लिकेशन आपका ओलाइन रहने वाला है कैटिगरी है वो आपकी niaclao notification 23 है official website आपकी newindia.co.in है आपकी यहां पर जो application fee से उसको यहां देख लेते हैं तो general obcews के आपकी 850 रुपे है scstpwd की 100 रुपे है और mode of payment आपका online रहने वाला है important date के अगर हम बात करेते हैं आपकी apply starting जो date है वो आपकी एक अगस 2023 है last date form apply करने के आपकी 21 अगस 2023 है face first exam date आपकी 9 September 2023 है face second exam date आपकी 8 October 2023 है इसमें आपकी जो post detail है eligibility or qualification है तो यहां पर आपकी जो age limit है वो आपकी यहां पर 21 से 30 year यहां पर बताई हुए और जो यह calculate की जाएगी वो आपकी 1823 तक आपकी calculate की जाएगी और आपको जो age का relaxation दिया जाएगा वो आपको government rule की according आपको यहां पर दिया जाएगा आपकी जो post name है vacancy qualification on 1823 तक आपकी complete होनी चाहिए तो आपकी जो post name है वो आपकी administrative officer AO है यहां पर vacancy of आपकी 450 है qualification आपकी 1823 तक आपकी complete होनी चाहिए जो आपकी graduate of lake degree in related field में आपकी यहां पर आपके पास होनी चाहिए और आपका है selection process है उसकी पर देख लेते हैं तो आपका है पहले आपका है आपकी written exam होगा फिर आपका man written exam होगा उसके interview होगा फिर document verification होगा फिर medical examination आपका होगा तो फ्रेंट जो भी candidate N I A C L A O के लिए आप अपने आपको eligible समझते हैं और आप form apply करना चाहते हैं वो online form के जरीए आप इसमें apply कर सकते हैं अधिक जानकरी के लिए आप इसकी official website पर जाके जहूर सर्च कीजिए thank you so much